हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं गई थी दादी जी से मिलने के लिए, लेकिन उसका व्लॉग मैं आप लोगों के साथ अपडेट नहीं कर पाई थी। बहुत दिनों बाद आज आप लोगों के साथ एक बहुत ही प्यारा सा व्लॉग अपडेट कर रही हूँ, बताइएगा कैसा लगा। हम लोग निकल गए करौली के लिए, मेरे छोटे भाई को घर की रखवाली के लिए छोड़कर। मैं, मम्मी, पापा, रवि और ये हम पांचों आ गए करौली। दादी जी के घर के पास गाड़ी लगाकर करौली की छोटी छोटी गलियों से होते हुए हम लोग निकल गए।
मम्मी मम्मी चलो तुम चलो।
इस गली को पार करते ही आ जाता है दादी जी का घर। वो बहुत बेसब्री से हमारा इंतज़ार कर रही थी क्योंकि उन्हें पता था कि हम आने वाले हैं और साथ में ये भी आने वाले हैं। जिन लोगों के घर में डॉग होगा उन्हें पता होगा कि सबसे मिलने से पहले हमें इनसे मिलना होता है और इनसे प्यार करना होता है, वरना इनका पेट नहीं भरता है।
वाले हैं।
तो दादी जी से ये मिले, लेकिन दादी जी ने पहले पहचानी नहीं, तो इन्होंने पैर छुए तो दादी जी ने नॉर्मली आशीर्वाद दे दिया। बाद में दादी जी पूछ रही थी, अरे कंवर साहब नहीं आए? जब बाद में दादी जी को बताया तो दादी जी ने बैठकर इनसे ढेरों सारी बातचीत। हमारी प्यारी चाची ने बहुत सारी खातिरदारी की।
करी।
उसके बाद जब दादी जी को पता चला कि ये भी म्यूज़िक फील्ड से हैं तो दादी जी ने इनसे पूछा बहुत प्यार से, आप मेरा बाजा ठीक कर दोगे? तो फिर इन्होंने, उन्होंने अपना बाजा जो है वो मुझे और चाची को भेजकर अपनी अलमारी से निकलवाया और फिर ये बैठ गए दादी जी का बाजा ठीक करने के लिए।
वो कुछ नहीं फंसी इसमें ना थोड़ा सा कचरा भी आ गया। और इसकी एक थोड़ी सी दिक्कत कर रही है इसको सही करते हैं।
किसी वजह से दादी जी के मुंह में बहुत छाले हो गए थे एंड ये ना दवाई लेती हैं ना कोई काढ़ा लेती हैं, कुछ भी लेने से मना कर दी है, ना कोई ग्लूकोज़ लेती हैं। इन्हें ये रहता है कि भगवान के भरोसे मैं चल रही हूँ और भगवान मुझे अपने आप ठीक कर देगा। तो इन्होंने कुछ भी नहीं लिया था। छालों की वजह से इतना दर्द था कि ये बोल भी नहीं पा रही थी। लेकिन हम पहुँचे तो दादी जी बहुत खुश हो गए और उन्होंने बहुत सारे भजन भी गाए। चाची को हमने काम दे दिया था, ये ले आओ, वो ले आओ, वो ले आओ। तो इस तरह से चाची बहुत प्यारी है, मुझे बहुत प्यार करती है, बिल्कुल अपनी बच्ची की तरह। मुझे बहुत अच्छा लगता है वहाँ जाकर।
इन
उन्होंने दादी जी का बाजा थोड़ा ठीक किया, उसके बाद दादी जी बोली कि चलो कंवर साहब एक भजन सुना दो। बाद में उन्होंने मुझे बोला, दादी जी ने तू सुना। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि आपने अपनी दादी को शादी में क्यों नहीं बुलाया, दादी की वीडियोज़ कोई क्यों नहीं है, आपने अपनी दादी को नहीं बुलाया। तो देखिए क्या है ना, पहली बात दादी से मेरा खून का रिश्ता तो नहीं है, लेकिन दिल का रिश्ता बहुत ही गहरा है। वो मुझे बिल्कुल अपनी पोती की तरह प्यार करती हैं, वो मेरे पापा के फ्रेंड की मम्मी है। दूसरी बात, मैंने उन्हें शादी में बुलाया था, चाचा चाची को भी बुलाया था, लेकिन क्या होता है ना, दादी जी की तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब होती है, इतनी ज़्यादा मतलब उनके हाथ पैरों में अब इतनी शक्ति नहीं है कि वो कहीं आ जा सके, तो वो घर पर ही रहती हैं। एंड चाची ऑलमोस्ट चौबीस घंटे उनका ध्यान रखती है कि कहीं उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े और वो ना हो, ऐसा ना हो जाए। उसके बाद चाचा चाची आने वाले थे शादी में, लेकिन चाचा जी की भी किसी वजह से तबीयत ख़राब हो गई थी, तो वो लोग शादी में नहीं आ पाए थे। और मैंने दादी जी से वादा किया था कि जब भी मैं आऊँगी तो मैं पहले दादी जी से मिलने आऊँगी इनके साथ, उसके बाद मैं वापस जाऊँगी। तो हम लोग आ गए दादी जी से मिलने के लिए। इतना अच्छा लग रहा था ना, दादी जी इतनी ज़्यादा खुश थी। जैसे ही दादी जी ने चार पाँच दिन कुछ ना बोली और फिर भजन गाने शुरू किए ना, मैं भजन गा रही थी, मैं आपको बताती हूँ। और मैंने भजन गाने के बाद जब पीछे मुड़ के देखा ना, तो चाची की आंखों से आंसू बह रहे थे कि ये कैसे पॉसिबल है, दादी जी भजन कैसे गा सकती हैं।
ये
है प्यार का राधिका गोरी से। मुझे पूरा नहीं आता।
मुझे आता है ये पूरा।
मैया करा दे मेरा ब्याह। मैया ब्याह न कराए तेरी गैया ना चराऊं। आज के बाद मोरी मैया तेरी पर नहीं आऊँ। फिर इन्होंने जब दादी जी का बाजा थोड़ा ठीक कर दिया तो दादी जी ने सोचा कि चलो ठीक है, थोड़ा बजा कर देख लेते हैं। उन्हें बहुत अच्छा लगता है। वो मैं जब भी जाती हूँ ना, वो मेरे से यही कहती हैं कि मैं क्या करूँ दिन भर, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब कोई मेरे पास बैठ कर गाता है, बजाता है, साथ में मैं भी गाती हूँ, तो मेरी तबीयत अपने आप ठीक रहती है। मुझे किसी भी चीज़ की कोई ज़रूरत ही नहीं है। उन्हें इसी, क्या होता है ना कि जो टैलेंट होता है ना, उसको किसी चीज़ की नीड नहीं होती है और किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होती है। बस आपको उस टैलेंट को आगे बढ़ाने का मौका मिलते रहना चाहिए। दादी जी के साथ भी ऐसा ही है। जब भी उनकी तबीयत ख़राब होती है, मैं जाती हूँ तो ज़्यादातर देखिए क्या होता है ना कि एज के साथ साथ तबीयत ख़राब रहती है, लेकिन जब भी मैं जाती हूँ ना, दादी जी इतनी खुश हो जाती है और उनकी तबीयत एकदम ठीक हो जाती है। आप लोगों से यही कहूँगी कि अपने से बड़ों के साथ वक्त बिताएं। इसके बाद बारी आई दादी जी का आशीर्वाद लेने की, दादी जी से गिफ्ट लेने की।
ये लो भैया। तो वहाँ बैठो ना तुम, वहाँ बैठो ना।
ज़्यादा मत देना, ज़्यादा मत देना।
ये कौन देगा? जबरदस्ती रहना चाहिए।
अपनी जमाई को दे रही है।
अच्छा ऐसी बात।
जबरदस्ती नहीं।
हाँ ले होंगे नहीं।
ये भी।
दादी का प्यार भी ना बहुत अनोखा होता है, दादा दादी का प्यार, बड़ों का प्यार। मेरे दादा दादी तो बचपन में ही चले गए थे तो मैंने बिल्कुल भी नहीं देखा था, लेकिन जब दादी जी ऐसे प्यार से ऐसे बोलती है ना, अरे मरी आ गई तू, और ऐसे चांटा लगा देती हैं धीरे से, ऐसे पीठ पे मार देती हैं, बहुत अच्छा लगता है। ये बड़े लोगों का लाड होता है, दुलार होता है, ये उनका तरीका होता है अपना लाड जताने का। आजकल तो आप बच्चों को कुछ भी नहीं कह सकते, ज़रा सा कुछ कहो बच्चे ऐसे हो जाते हैं, ओ मुझसे ऐसे बोल दिया। लेकिन पहले है ना, बड़े मतलब अपने छोटों से कुछ भी कह दिया करते थे और कोई उसका बुरा नहीं मानता था, या फिर कोई भी किसी से कुछ भी कह दिया करता था। आज की तरह पहले लोग बुरा नहीं मानते थे, पहले लोग सुनना भी जानते थे और कहना भी जानते थे। आजकल ना तो कोई किसी की सुनना पसंद करता है, ना कोई किसी से कुछ कहना पसंद करता है। लेकिन मेरी दादी जी बहुत प्यारी हैं, बहुत ही ज़्यादा प्यारी हैं। इन्होंने मुझे इनको गिफ्ट दिए, नारियल रुपए दिए इनको बहुत अच्छे से, एकदम जो होता है ना घर में जब जवाई आता है, बेटी आती है तो उसका स्वागत करते हैं, बिल्कुल वैसा कि वैसा स्वागत किया हम दोनों का। मेरी, मेरा दिल भर आता है जब भी मैं दादी जी के पास जाती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब भी मैं इनके पास जाती हूँ। जब कोई अपने आप को बुलाते हैं और आजकल मतलब जब आपके अपने आप को लाड करते हैं, प्यार दिखाते हैं ना, तो बहुत अच्छा लगता है, दिल को सुकून मिलता है कि हाँ अपना भी कोई है। उम्मीद करूँगी कि आपको आज का ये व्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरी प्यारी दादी जी कैसी लगी आपको ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। राधे राधे।